कि रिप्रेजेंट करना है 8.464 को नंबर लाइन पर 8.464 तो क्या करेंगे सबसे पहले एक लाइन खेचे लेंगे जीरो और एक एक सेंटिमेटर ते दिस्टेंस पर यह पॉइंट लगा देंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 एक्चली 8.49 से ज्यादा पॉइंट लेने है ठीक है 1,2,3,4,5,6,7,8 और 9 अब क्या है इस 8 और 9 लाइन है चुक्कि हमें क्या कह रहा है 8.4 तो 8 और 9 को अगर हम मैगनिफाई करेंगे इस वाले पर अगर इसको मैगनिफाई कर देते हैं तो यह क्या हो जाएगा फिर एक दूसरा लाइन खेचता है और इस बार जिस वाले पॉइंट को एट मानते हैं और इस जरह से इस वाले पॉइंट को कि पहले यहां पर ले लेखते हैं एक एक संटीमेटर के डिस्टन्स पर एक दो तीन चार पांच शह साथ आठ नौ और यह दस किस वाले पॉइंट को हम लोग मान लेते हैं नाइट यह जो पॉइंट पहला हमने ले रखा यह कहलाएगा एट पॉइंट उस पॉइंट को हम यह यह यह.2 यह यह वाला पॉइंट यह यह.4 यह.8.500 यह.8.6 यह वाला पॉइंट 8.7 यह वाला पॉइंट 8.8 और यह.8.9 ठीक है तो क्या कहा है यह.8.46 तो 4 और 5 अब इस वाले पार्ट को मैंगनिफाइब कर देते हैं 8.4 और 8.5 इसको क्या करना है मैंगनिफाइब कर देना जब हम इसको मैंगनिफाइब करेंगा तो फिर से तीसर लाइन हम बनाएं और इस वाले पॉइंट को 8.4 ले लेंगे और यहां से इसको फिर से 10 पॉइंट इसके आगे 10 पॉइंट बनाएंगे एक एक सेंटिमेटर का डिस्टन्स पे वान टू थ्री पॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन और यह जो इसको फिर लेंगे एट पॉइंट फाइफ ठीक है तो यह वाला जो पॉइंट होगा यह यह कहल लाएगा 8.41 यह वाला जो पॉइंट के लाएगा 8.42 यह वाला जो पॉइंट के लाएगा 8.43 यह वाला जो पॉइंट के लाएगा 8.44 यह वाला जो पॉइंट के लाएगा 8.45 यह पॉइंट के लाएगा 8.46 यह पॉइंट के लाएगा 8.47 यह पॉइंट के लाएगा 8.47 यह 8.48 और यह पॉइंट कहलेगा 8.49 यह हो गया 8.5 अब 8.4 8.4 और 8.5 के बीच में 8.6 8.6 8.46 8.46 यह है तो इस वाले 8.46 और 8.47 इन दोनों पॉइंट को इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को हम क्या करें हैं फिर से मैगनिफाइए कर लें मैगनिफाइए करते ही क्या हो जाएगा फिर से नया नंबर लाइन बनेगा हमारा पार इस पॉइंट को हम लोग मान लेंगा 8.46 और इसके आगे फिर इस पॉइंट ऐसे जैसे में बनाए ऐसे बनाएं एक एट संटिमेटर के डिस्टेंस पे ये वालब ये पॉइंट कहलाएगा ये कहलाएगा 8.461 ये कहलाएगा 8.462 ये पॉइंट कहलाएगा 8.463 ये point का लाएगा 8.464 ये point का लाएगा 8.465 8.466 8.467 8.468 8.469 और ये point का लाएगा 8.47 ठीक है तो 8.46 और 8.47 इनके बीच इनके बीच पॉइंट हमें मिल जाएगा 8.464 तो ये final answer हमा रहा हुआ ये 8.464 8.464 9.444 इनके बीच करदा हमें 10.461 झाल झाल